हेलो दोस्तों, आज से हम लोग बात करेंगे हिंदुस्तान में अंग्रेजी अधिकारियों की, जिन्होंने हिंदुस्तान की धरती पे अंग्रेजी सत्ता की स्थापना में सबसे बड़ी भूमिका निभाई थी और इसमें सबसे बड़ा नाम आता है रॉबर्ट क्लाइव का। दोस्तों, रॉबर्ट क्लाइव यानी बंगाल का पहला गवर्नर, लेकिन बंगाल का गवर्नर बनने से पहले 1744 में वो 18 साल की आयु में भारत की धरती पे महज एक क्लर्क के तौर पर आया था और अपनी काबिलियत, अपने बौद्धिक कौशल के दम पे सत्रह सौ सत्तावन आते आते वो हिंदुस्तान में कंपनी का सबसे बड़ा ओहदेदार बन जाता है, यानी बंगाल का गवर्नर नियुक्त होता है। दोस्तों, 23 जून सत्रह सौ सत्तावन को हुए प्लासी के युद्ध में रॉबर्ट क्लाइव की अहम भूमिका थी। ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के सेना का नेतृत्व करते हुए रॉबर्ट क्लाइव ने केवल सैन्य बल पे ये युद्ध नहीं जीता था, बल्कि अपने षड्यंत्रों से ही ये युद्ध जीत लिया था। उसने अपने प्रतिपक्षी यानी बंगाल के नवाब सिराजुद्दौला के तीन मुख्य किरदारों को अपने साथ मिला लिया था, जिसमें था मीर जाफर, राय दुर्लभ और जगत सेठ। और इनके क्लाइव के साथ आते ही बंगाल का नवाब पीछे हट गया, यानी प्लासी का युद्ध क्लाइव अपने सैन्य कौशल से नहीं बल्कि बुद्धि कौशल से ही जीत गया था। और इसी के पुरस्कार स्वरूप उसे मिलती है बंगाल की गवर्नरी, यानी उसे बंगाल का पहला गवर्नर नियुक्त किया जाता है। दोस्तों, सत्रह सौ सत्तावन में क्लाइव बंगाल का गवर्नर बनता है और कुछ अहम निर्णय लेता है। इसमें सबसे पहला था द्वैध शासन की स्थापना। सत्तावन से सत्रह सौ साठ तक क्लाइव बंगाल के गवर्नर के पहले गवर्नर के तौर पर रहता है और सत्रह सौ साठ में वो वापस इंग्लैंड चला जाता है और उसकी जगह बंगाल का गवर्नर नियुक्त किया जाता है Vensitart को। लेकिन Vensitart ने कुछ विशेष कार्य नहीं किया था। फिर भी अंग्रेजों की भूख अभी हिंदुस्तानी सत्ता को लेकर कम नहीं हुई थी और सत्रह सौ चौंसठ में एक बार फिर अंग्रेजी सेना और मुगल और नवाबों की सेना आमने सामने थी। अंग्रेजी सेना को नेतृत्व कर रहा था Hector Munro, जो अंग्रेजी सेना का मेजर था, और मुगल और नवाबों की सेना अपने सहायकों के साथ उसको जीतने की कोशिश में थी। लेकिन बक्सर का युद्ध भी जीत लिया जाता है अंग्रेजों द्वारा। और दोस्तों, इसके बाद भारत की दास्ता की कहानी शुरू हो जाती है, यानी भारत पे गुलामी की बेड़ियां जकड़ने लगती हैं और अंग्रेज अपनी जड़ें और गहराई तक जमाते चले जाते हैं।
और इसी क्रम में उनको याद आता है अपना अहम अधिकारी रॉबर्ट क्लाइव। 1765 को एक बार दूसरे कार्यकाल के लिए क्लाइव को बंगाल भेजा जाता है और फिर से वो दूसरे कार्यकाल के लिए भी बंगाल का गवर्नर नियुक्त होता है। 1765 से 1767 तक वो अपना दूसरा कार्यकाल संभालता है और फिर उसी तरीके से अपने कौशल का परिचय देते हुए वो अंग्रेजी सत्ता को संभालने की पूरी कोशिश करता है। दोस्तों, बंगाल में या कहें अंग्रेजी क्षेत्रों में अपने हाथ में रखने के लिए क्लाइव ने दोहरी सरकार या द्वैध शासन की प्रणाली दी थी। हालांकि आगे चल के ये प्रणाली की बहुत ज़्यादा आलोचना होती है, लेकिन क्लाइव ने इस प्रणाली में दीवानी यानी भू राजस्व वसूल करने का अधिकार कंपनी को दिया और प्रशासनिक अधिकार नवाब को रखे, यानी आर्थिक तंत्र पर पूरी तरीके से कंपनी का अधिकार था और नवाब केवल नाम मात्र का ही नवाब रह गया था। वो केवल जनता को दिखाने के लिए नवाब था और कहीं ना कहीं वो पूरी तरीके से आश्रित था कंपनी के सपोर्ट पे या कंपनी के अधिकारों पे। जो कंपनी उसको अधिकार देती थी वही वो कर सकता था, उसी से वो अपना प्रशासन चला सकता था। और ये दोहरी शासन पद्धति कहीं ना कहीं अंग्रेजों के लिए बहुत अच्छी थी, लेकिन हिंदुस्तानियों के लिए बहुत ही बुरी साबित हो रही थी। दोस्तों, द्वैध शासन पद्धति अत्यंत विकृत प्रशासनिक पद्धतियों में मानी जाती है। द्वैध प्रणाली के अंतर्गत कृषि को काफी नुकसान हुआ, क्योंकि आर्थिक तंत्र पे पूरी तरीके से अंग्रेजों का अधिकार था और वो किसी भी तरीके से टैक्स लगा के या किसी भी तरीके से शोषण करते जा रहे थे, लोगों से ज़्यादा से ज़्यादा वसूल करने की कोशिश कर रहे थे, ज़्यादा से ज़्यादा टैक्स लगाने की कोशिश कर रहे थे और वो बिल्कुल भी ये ध्यान नहीं दे रहे थे कि किसको कितना टैक्स देना है या इसका कोई नियमित संचालन नहीं हो रहा था। अंधाधुंध कमाई हो रही थी, इसलिए अंग्रेज अधिकारी पूरी तरीके से शोषण पे लगे हुए थे। तो द्वैध शासन की खामियां सामने आने लगी थी क्लाइव के समय ही, और ये क्लाइव के जाने के बाद भी बहुत सालों तक बनी रही और इसका दुष्परिणाम 1770 में और भी अधिक दिखाई दिया, जब बंगाल में अकाल पड़ता है और अंग्रेज अधिकारी फिर भी टैक्स लेने से पीछे नहीं हटते, जिसके चलते बहुत ज़्यादा जान माल का नुकसान होता है। लेकिन हिंदुस्तान से क्लाइव जा चुका था 1767 में। क्लाइव के जाते ही दो अन्य अंग्रेज अधिकारियों को बंगाल का प्रशासक बनाया जाता है, जिसमें था Verelst, जो सत्रह सौ सड़सठ से सत्रह सौ उनहत्तर तक क्लाइव के बाद बंगाल का गवर्नर बनता है और उसके बाद उत्तराधिकारी बनता है उसका Courtier, यानी बंगाल का तीसरा गवर्नर बनाया जाता है Courtier को सत्रह सौ उनहत्तर से बहत्तर तक। दोनों ही क्लाइव की तरह योग्य नहीं थे, कोई खास उनको प्रशासन का ज्ञान नहीं था। इसके चलते उन्होंने ना कोई कार्य किया और ना कोई विशेष निर्णय लिया। साथ ही जो क्लाइव के दिए हुए निर्णय थे और उनकी खामियां थीं वो और ज़्यादा उजागर होने लगी, द्वैध शासन की कमजोरियां सामने आने लगी और हिंदुस्तानी जनता न सिर्फ परेशान हो रही थी बल्कि अंग्रेजी सत्ता के बीच में भी विवाद बढ़ने लगे थे। और इसका एक और कारण था कि क्लाइव ने अपने ही अधिकारियों पर जो पहले से वो कार्य कर रहे थे, निजी व्यापार और उपहार लेने की उनकी आदतें थी, उन पे रोक लगा दी थी। यानी निजी व्यापार नहीं कर सकते अन्य अंग्रेज अधिकारी और उपहार नहीं ले सकते, जो भ्रष्टाचार का एक तरीका था, जिसके चलते क्लाइव यानी अपने ही गवर्नर से नाराज रहने लगे थे अंग्रेजी अधिकारी, और इसका नतीजा होता है शायद श्वेत विद्रोह के तौर पे। और क्लाइव को इसे बहुत मुश्किल से शांत करना पड़ा, बहुत मुश्किलात आए श्वेत विद्रोह को दबाने में। दोस्तों, इस वजह से भी क्लाइव से काफ़ी अधिकारी नाराज हो गए थे और साथ ही उसके द्वैध शासन की जो नीति थी उससे भी काफ़ी दिक्कतें आ रही थी, इसलिए भी विवाद बढ़ता जा रहा था। क्लाइव ने एक तीसरी चीज़ की, अपनी हुकूमत को सहायता करने के लिए उसने सोसाइटी ऑफ ट्रेड यानी व्यापार समिति की स्थापना की, जिसका सीधा सीधा फायदा अंग्रेजी व्यापारियों को ही होना था। और इसमें क्या था, कंपनी के कार्यकर्ताओं को सहायता मिली इस निर्णय से, जिनको नमक, सुपारी और तंबाकू के व्यापार पे का अधिकार प्राप्त था। यह निकाय उत्पादों के समस्त माल नकद में लेकर निश्चित केंद्रों पर फुटकर व्यापारियों को बेचने लगा, जिससे एक तरीके से व्यापार पे पूरी की पूरी हुकूमत ही अंग्रेजी अधिकारियों की हो गई। क्लाइव ने 12 अगस्त 1765 को मुगल सम्राट शाह आलम द्वितीय से इलाहाबाद की पहली संधि की, जिसकी शर्तों के अनुसार कंपनी को बंगाल, बिहार तथा उड़ीसा की दीवानी प्राप्त हुई। यानी बंगाल, बिहार, उड़ीसा के आर्थिक तंत्र पे भी अंग्रेजों का कब्जा हो गया और यहाँ पे कोई भी प्रशासक बैठा हो, अब वो बिना अंग्रेजी हुकूमत के या कंपनी के अधिकारियों की अनुमति के कोई भी कार्य नहीं कर सकता था, क्योंकि अर्थतंत्र पूरी तरीके से कंपनी के कब्जे में था। क्लाइव ने अवध के नवाब शुजाउद्दौला के साथ 16 अगस्त 1765 को एक संधि की, जिसे इलाहाबाद की दूसरी संधि के नाम से जाना जाता है। इससे कंपनी को अवध प्रांत में मुक्त व्यापार अधिकार प्राप्त हो गया। दोस्तों, तो अवध का जो क्षेत्र था उस पे भी, उसके भी आर्थिक तंत्र पे अधिकार किसका हो गया, कंपनी का हो गया।
और ये सब कहने के लिए केवल दीवानी प्राप्त करना था, लेकिन दीवानी का मतलब ही था पूरे अर्थतंत्र पे अंग्रेजी अधिकार हो जाना। और जब पूरा अर्थतंत्र आपके हाथों में है तो आपके अलावा यानी और कोई नवाब हो या प्रशासक हो कुछ कर ही नहीं सकता, क्योंकि उस पे उसके पास पैसे ही नहीं है, उसके पास कोई ऐसा तरीका नहीं है जिससे वो अपना प्रशासन सफलतापूर्वक चला सके। उसे प्रशासन चलाने के लिए पैसे की आवश्यकता है और पैसे की निर्भरता के लिए वो कंपनी के पास ही जाएगा। तो कंपनी ने यानी ये जो क्लाइव था उसने जो ये दीवानी वाला क्षेत्र दिया हुआ था कंपनी को, इससे धीरे-धीरे करके सारी ताकतें अंग्रेजी हुकूमत के हाथ में आती जा रही थीं। दोस्तों, काफ़ी कुछ क्लाइव की प्रशासनिक पद्धतियों को देखते हुए कहा जा सकता है कि उसने बहुत ही गलत निर्णय लिए थे। द्वैध शासन प्रणाली उसमें सबसे ज़्यादा खराब थी और इसका नतीजा हिंदुस्तानियों को बहुत ही बुरी तरीके से झेलना पड़ा और अंग्रेजी हुकूमत के अंदर भी काफ़ी विवाद पैदा हो गए। 1772 ईस्वी में नियुक्त हुए गवर्नर वॉरेन हेस्टिंग्स ने बंगाल का नया गवर्नर बनाया गया बहत्तर में वॉरेन हेस्टिंग्स को। यह कुछ बेहतर अधिकारी साबित हुआ और उसने सबसे पहला काम किया कि द्वैध शासन प्रणाली को समाप्त कर दिया। दोस्तों, 1774 में क्लाइव यानी हिंदुस्तान में बंगाल के पहले गवर्नर की मृत्यु हो जाती है, वो आत्महत्या कर लेता है और हमेशा के लिए उसकी कहानी समाप्त हो जाती है। तो ये कहानी थी हिंदुस्तान में पहले अंग्रेजी उच्च अधिकारी की। दोस्तों, इसके साथ ही समाप्त हो जाता है एक ऐसा युग जिसने हिंदुस्तान में अंग्रेजी हुकूमत की नींव को मजबूत किया था और इसी आधार पे जो नींव वो दे के गया था उसी आधारों पे अगले कई सौ सालों तक अंग्रेजी हुकूमत हिंदुस्तान पे राज करती रही। तो दोस्तों, इसके आगे हम लोग देखेंगे वॉरेन हेस्टिंग्स की कहानी को। बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों।